आप सबके साथ मुझे अपने weight gain diet plan share करना बहुत अच्छा लगता है। एक तो आप सब इतना अच्छा रिस्पॉन्स करते हैं और जब मुझे फीडबैक मिलता है कि आपका डाइट प्लान फॉलो करने से मेरा इतना केजी इतने दिन में वेट बढ़ गया है तो मुझे बहुत ज़्यादा खुशी होती है। इसीलिए मैं अब कोशिश करती हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा डाइट प्लान शेयर करूँ, ईजी डाइट प्लान रखूँ जो सब लोग फॉलो कर सकें। देखो, डाइट प्लान बनाने का फ़ायदा ही तभी है जब मैं ऐसा डाइट प्लान आपके लिए लेकर आऊँ जो आप फॉलो कर सकते हो। जो डाइट प्लान आप फॉलो ही नहीं कर सकते हो तो उस डाइट प्लान को आपसे शेयर करने का कोई फ़ायदा नहीं है। I know सबके पास लिमिटेड टाइम है, मेरे पास भी लिमिटेड ही टाइम है और मुझे अपनी weight gain journey के साथ साथ बाकी सब चीज़ें भी मैनेज करनी होती हैं। तो मेरी कोशिश भी यही रहती है कि मैं वन पोट मील लेकर आऊँ, हेल्दी मील लेकर आऊँ, जल्दी बनने वाली मील्स लेकर आऊँ और जिनका इफेक्ट ज़्यादा हो कुछ ऐसी मील लेकर आऊँ जो मेरे क्लाइंट्स हैं, हॉस्टल वाले, पीजी वाले, जॉब करने वाले, उनके ऊपर ये अच्छे से काम करे, कुछ ऐसी मील लेकर आऊँ। और ये ऐसी मील हो जो रोज़मर्रा में घर में हमारे बनती है, हमें ज़्यादा मेहनत ना करनी पड़े, हमें अपने पेरेंट्स को या फिर खुद को बहुत ज़्यादा टाइम हमें किचन में ना रहना पड़े, फटाफट से बनने वाली ऐसी डिशेस मैं लेकर आऊँ अपने weight gain diet plan में। तो आज भी मैं कुछ ऐसी ही रेसिपीज़ लेकर आई हूँ, आज भी कुछ ऐसा ही डाइट प्लान मैं लेकर आई हूँ जिसे बनाना, फॉलो करना आप लोगों के लिए बहुत आसान होगा। और डाइट प्लान अगर अच्छा लगता है ना तो एक लाइक ज़रूर किया करो और जो आपके फ्रेंड्स हैं पीजी में, हॉस्टल में, जिन्हें वेट गेन करना है उनके साथ शेयर ज़रूर किया करो। तो स्टार्ट करते हैं अपना weight gain diet plan.
आज बनाया मैंने सुबह चीकू का शेक। मैंने लिए हैं दो चीकू, ड्राई फ्रूट्स और दूध। चीकू का शेक बनाने का ये फ़ायदा है कि इसमें कुछ भी स्वीट डालने की आपको ज़रूरत नहीं है, मतलब चीनी, शक्कर, खांड, यहाँ तक कि अगर आप खजूर भी स्किप करते हैं तो भी आपका जो शेक बनेगा ना वो बहुत स्वीट और बहुत ही टेस्टी बनेगा। दो चीकू एटलीस्ट लेना उसके बाद, और इतना ज़्यादा टेस्टी ये चीकू का शेक बना है ना, आप चेंज कर कर के अपने शेक बना सकते हो, कभी केले का, कभी सेब का, कभी चीकू का। तो इस तरह से अपने शेक चेंज करते रहो जिससे बॉडी में सब तरह के मिनरल्स आपको मिलते रहे। लेकिन शेक एवरीडे आपको मॉर्निंग में एक बार वर्कआउट से पहले या सुबह उठ के ऑफिस जाने से पहले ज़रूर आपको पीना है। और इसका टेस्ट इतना माइंड ब्लोइंग है, इतना माइंड ब्लोइंग है कि मुझे मज़ा आ गया। अब मैं कोशिश करूँगी चीकू का शेक थोड़ा ज़्यादा पीना, क्योंकि काफ़ी दिन से मैं बनाना का शेक ले रही थी। उसके बाद किया मैंने खूब सारा एक्सरसाइज और फिर मैंने लिया एक सब्जियों का जूस। सब्जी भी है इसमें, फल भी है, मतलब इसमें है गाजर, आंवला, बीटरूट, घर पे ऑरेंजेस रखे थे तो मैंने वो डाल लिए। तो इससे आपका पेट बिल्कुल साफ रहेगा और आपकी स्किन बेटर रहेगी और डाइजेशन सिस्टम इम्प्रूव होगा आपकी। तो बहुत सारे आपको इसमें भी बहुत सारे बेनिफिट्स मिलते हैं। और हमेशा गाजर का जो जूस होता है ना, बीटरूट का जो जूस होता है, ये हमेशा आपको वेट गेन में मदद करता है, वेट लॉस में नहीं। ग्रीन जो जूस होता है वो वेट लॉस में मदद करता है, लेकिन ये जो हमारा एबीसी जूस होता है वो हमें वेट गेन में मदद करता है। तो आप ये जूस ही लेना, इसमें आप बस इतना चेंज कर सकते हो कि ऑरेंज की जगह आप सेब भी डाल सकते हो या कोई और फ्रूट डाल सकते हो, लेकिन आपको गाजर, बीटरूट और आंवला साथ में लेना है और साथ में एक फ्रूट ऐड करना है। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बना। फिर आ जाती है मेरा एक बेहतरीन सा ब्रेकफास्ट, और ब्रेकफास्ट भी आज मेरा बहुत ही यम बना था। मेरा फेवरेट ब्रेकफास्ट मूंग दाल चीले और उसके ऊपर पनीर की stuffing. I love this breakfast, मतलब one of my favourite breakfast. वैसे तो मुझे मेरे जो ब्रेकफास्ट होते हैं ना वो मुझे हमेशा ही बहुत पसंद होते हैं, तो ब्रेकफास्ट मेरी सबसे फेवरेट मील होती है। उसके बाद लिया एक फ्रूट, जिसमें मैंने आज लिया था ड्रैगन फ्रूट। पूरा एक ड्रैगन फ्रूट मैंने अकेले ने पूरा खा लिया और बहुत ही ज़्यादा मतलब जूसी था ये और मज़ा आ गया। आपको भी डेली एक फ्रूट लेना है, कोई भी अपना फेवरेट ले सकते हैं। लंच में लंच में तो आज मेरा बहुत ही फेवरेट लंच बना था, बिरयानी और खूब सारी कर्ड। बिरयानी में मैंने सोया चंक्स भी डाले हुए हैं और पनीर भी डाला हुआ है, जो अभी आपको नहीं दिख रहा है, लेकिन नीचे इसमें बहुत सारी सब्जियां हैं, ठीक है। इवनिंग में मैंने थोड़े से बॉइल्ड पटैटो अपने थोड़े से क्रिस्पी से बना लिए थे। मैंने बॉइल्ड पटैटो को थोड़ा मसाला वसाला डाल के थोड़ी क्रिस्पी से बना लिए। रात को मैंने बनाई शाही पनीर। शाही पनीर बहुत इजी है बनाना, मैंने इसीलिए आपसे पूरी रेसिपी शेयर करी है। मैं जो ज़्यादा पनीर बनाती हूँ, जो भी कोई सब्जी बनाती हूँ पनीर की, तो मेरी बना शाही पनीर ही बनता है। बहुत आसान है, टमाटर, प्याज और थोड़े से काजू डालो और फिर अपना घर का जो मेरा पनीर हमेशा रखा रहता है उसकी ग्रेवी बनाओ उन सब चीज़ों की, और उसके बाद सारे मसाले डाल के बस ग्रेवी डाल के पाँच मिनट में ना खद्दा लगाओ, मतलब दस से पंद्रह मिनट में मुझे नहीं लगता इससे ज़्यादा टाइम इसको बनाने में लगता है। पनीर डालो और साथ में आराम से रात को बैठ के रिलैक्स होके छः से सात से आठ के बीच में आपको अपना डिनर कंप्लीट कर लेना चाहिए। इसमें बस जो टाइम लेता है वो लेता है, वो जो ग्रेवी हमारी भुनती है वो थोड़ा अच्छे से भुनो तो सब्जी का जो टेस्ट है वो थोड़ा बढ़ जाता है। इसमें एक सीक्रेट टिप मैं आपको बताती हूँ, जब आपकी सब्ज़ी रेडी हो जाए, कितनी बार ना सब्जी में वो टेस्ट नहीं आता, तो आप ऊपर से एक चम्मच मलाई या फिर एक चम्मच शहद डाल लो, तो आपका जो शाही पनीर का जो स्वीटनेस है वो बढ़ जाएगी और बहुत ही ज़्यादा आपकी जो सब्जी का जो टेस्ट है वो कई गुना ज़्यादा बढ़ जाएगा। बस आपको इसे अच्छे से पकाते रहना है, पाँच मिनट ढक के रख दो और ये अपने आप रेडी हो जाती है। ऐसा नहीं है कि आप मतलब कहीं हॉस्टल में रहते हो, पीजी में रहते हो, पनीर की सब्ज़ी बनाना आपके लिए एक टास्क जैसा नहीं होता। आप बना सकते हो, दस से पंद्रह मिनट लगती है, इतना ही आपको आलू टमाटर की सब्ज़ी छोंकने में लगेगा, इतना ही टाइम इसको बनाने में लगता है। तो इसे डिनर में आप फ्रिक्वेंटली बना सकते हो, इनफैक्ट आप इसकी क्वांटिटी ज़्यादा भी बना सकते हो, जिससे आप ब्रेकफास्ट में भी समटाइम्स आप इसको यूज़ कर सकते हो। मैं आ, कोशिश यही करती हूँ कि थोड़ी क्वांटिटी में ज़्यादा बना लो और सुबह ब्रेकफास्ट में भी मेरे को ये सब्ज़ी खाने के लिए मिल जाए। तो इसको झटपट बनाओ और खूब खाओ इसको। आप इसे लंच में भी लेकर जा सकते हो, ब्रेकफास्ट में भी, डिनर में भी, और मतलब इसकी जगह आप थोड़े से और ड्राई फ्रूट्स ऐड कर सकते हो इसमें, और ग्रेवी बनाने के कई तरीके हैं, लेकिन मैंने सबसे ईजीएस्ट और फास्टेस्ट रेसिपी आपके साथ शेयर करी है जो फटाफट से बन जाएगी, ठीक है। और भी कोई जो डाउट्स होते हैं ना आपके, वो मुझे कमेंट में पूछ सकते हो आप। आप मेरी इंस्टा आईडी को फॉलो करो, वहाँ पर जाओ, वहाँ पर भी मैं छोटे-छोटे से शॉर्ट्स टिप्स आपके साथ शेयर करती रहती हूँ जो आपको वज़न बढ़ाने में, आपकी कंसिस्टेंसी को मेंटेन करने में आपकी मदद करेगा। तो आप वहाँ पर भी मुझे फॉलो कर लें। मेरा है इंस्टा आईडी swatimittall41। और आप कहाँ स्टक हो रहे हैं अपने वज़न बढ़ाने में, वो भी मेरे साथ शेयर कीजिएगा। आप कितना वज़न बढ़ाना चाहते हो, कितने टाइम में बढ़ाना चाहते हो, वो सब चीज़ें आप मेरे साथ डिटेल में शेयर कर सकते हो। तो डिनर हो गया है रेडी, अब मैं अपना डिनर एंजॉय करूँगी। और बाकी तो आपको पता ही है, रात को मैं हमेशा एक, एक गिलास हल्दी का दूध पीकर ज़रूर सोती हूँ, जिससे मुझे अच्छी नींद आती है और मेरी बॉडी को पूरा वो रिलैक्स करता है। और अब आप भी एक काम कर सकते हो, जो दूध बना रहे हो ना आप दिन में या रात में, जब भी आप कभी दूध पीते हो तो उसमें एक चम्मच देसी घी का और डालना शुरू कर दो, तो आपका और हेल्दी दूध बन जाएगा।
कैसा लगा आपको डाइट प्लान? इसमें से कौन सी रेसिपी है जो आपकी फेवरेट है, वो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक करना और वज़न बढ़ा रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब तो ज़रूर कर लेना। और, और क्या करना है आपको, अपने फ्रेंड्स के साथ, रिलेटिव्स के साथ ये वीडियो शेयर करना अगर आपको काम की लगती है तो। Thank you so much, bye bye.